नमस्कार वेब दुनिया के इस खास कारिकर में आपका स्वागत है जिसका नाम है उपाय आपके लिए और आज के आंख में हम आपके लिए लेकर आए हैं सब्ताह के वारों से जुड़े कुछ ऐसे करने लाइक उपाय जिने आजमा कर आप अपना भागे खोल सकते हैं अपनी बाधाओं को दूर कर सकते हैं अपनी समस्याओं का समाधान कर सकते हैं तो आईए सबसे पहले जानते हैं पंडिक जी से सोमवार को लेकर कुछ खास उपाय नमस्कार पंडिक जी स्वागत है इस कारिकर में आपका और क्रपया हमेरे दर्शकों को बताईए सोमवार से जूर क्या लाब मिलेगा इसकी जानता नहीं नहींगे। सुमा जानी भगवान शिव का बार है। शिव जी को प्रसंद करने के लिए सफेद फूल की मादा, सफेद आंकड़े की मादा एक स्वाट बनाकर शिव जी को चलाएं और महामरत्यूंजय का जाब करें शिवास तक पढ़ कर चलाएं तो हमें मानोकामनों को रहा होती है। इसी बरकार हम देखें यदि दामपत्य जीवन में बादा आ रही है। तो गोरी मंगला का पाट करें या गोरी मंगला का रुजदराप से चड़ाएं जिससे हमें लाग होती है। नामपत्य जीवन में बादा दूर होती है। सुबह बेल पत्र सफेज चंदन की भिंदी लगा कर रखवान शीव के पास जाएं और गंगा जल अर्पित करें अपनी मानोकामना बताएं। और महामरत्यूंजय का जाब मही बेटकर एक 108 बार यदि हम करते हैं तो हमारी मानोकामना पूरूर होती है। अगर आम जनता के पास अगर गंगा जल उपलबती नहीं है उस समय तो क्या वो किसी और चीज से अभिषिक कर सकते हैं। शुद्ध जल होना चाहिए। चाहिए वो किसी भी प्रगाल का जलो, कुए का जलो, तलाप का जलो यह आपन नल सभर के लाराएं पर शुद्ध होना चाहिए। शुद्ध पात्र भी शुद्ध होना चाहिए। और मन में सरद्दा सबसे बड़ी बात है, अगर आपके मन में सरद्दा है, तो जल कोई सा भी हो, उससे आपको निश्यत लाग में हो, और इसी परकार देखा जाए, तो हम भगवांचीव को प्रसंद करने के लिए कई मंत्र होते हैं, ओम का जाप करें, जैसे ओम नमस शिवा है, ओम, भगवत देवा, अश्वदेवा है, इस परकार जाप करने से, सिवी जी जल्दी प्रसंद होते हैं, और अपनी मनों करना होते हैं, तो पंडी जी ने आपको बता हैं, सोंबार से जोड़ी कुछ ऐसे उपाई जहें आसमा कर आप अपनी समस्याओं का हल पासकते हैं इश्वर्ट के करपा पराप्त कर सकते हैं, फिल्हाल आज के आंक में इतना ही लगतार खबरों और अन्य जानकारियों को जानने के लिए लॉग इन करें, हमारी वेबसाइट www.webdunia.com पर